देश भर में Coronavirus का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। इसी बीच एक और बीमारी भारत में अपने पैर पसारती दिख रही है। assam सरकार ने रविवार को कहा कि राज्य में अफ्रीकी स्वाइन फ्लू का पहला मामला सामने आया है। इससे 306 गांवों में 2500 से अधिक सुअर मारे जा चुके हैं। assam के पशुपालन और पशु चिकित्सक मंत्री अतुल बोरा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि राज्य सरकार केंद्र से मंजूरी होने के बाद भी तुरंत सुअरों को मारने की बजाय इस घातक संक्रमण बीमारी को फैलने से रोकने के लिए कोई अन्य रास्ता अपनाएगी। उन्होंने बताया कि इस बीमारी का Covid 19 से कोई लेना देना नहीं है। बोरा ने कहा कि राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान N I H S A D Bhopal ने पुष्टि की है कि ये अफ्रीकी स्वाइन फ्लू है। केंद्र सरकार ने बताया कि ये देश में बीमारी का पहला मामला है। विभाग द्वारा 2019 की गणना के अनुसार सुअरों की कुल संख्या करीब 21 लाख थी, लेकिन अब ये बढ़कर 30 लाख हो गई है। पशु चिकित्सा मंत्री ने कहा कि केवल उन्हीं सुअरों को मारा जाएगा जो संक्रमित होंगे। हमने 10 किलोमीटर के दायरे में सर्विलांस जोन में बदल रखा है ताकि वहां से सुअर न जाने पाएं। पशु चिकित्सा विभाग प्रभावित इलाकों के 1 किलोमीटर के दायरे में नमूने इकट्ठा करके उनकी जांच करेगा। इस बीमारी की बात करें तो विशेषज्ञों का कहना है कि यह आसानी से इंसानों तक भी पहुंच सकती है। चीन में ये प्रकोप पहले से ही चल रहा है, जिस कारण वहां के करीब 40% सुअरों का सफाया हो चुका है। शुरुआत में खुले में घूम रहे सुअर ही इसकी चपेट में आए, लेकिन बाद में ये फॉर्म तक भी पहुंच गई। वहीं assam के पशुपालन और पशु चिकित्सा मंत्री अतुल बोरा की माने तो ये इंसानों तक नहीं पहुंच सकता। फिलहाल उस जगह के सुअरों को खाने में खतरा नहीं है जहां ये इन्फेक्शन नहीं है। देश पहले से कोरोना के खतरे में है, अब ये नई बीमारी क्या करती है इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। क्या है African swine flu, कुछ ऐसे जानिए। इस बीमारी में सांस लेने में तकलीफ होती है, हाई फीवर आता है, भूख लगना बंद हो जाती है। इस बीमारी का सबसे पहला मामला 1909 में केन्या में सामने आया था। ये बीमारी जंगली सुअरों की लार, मांस और टिश्यूज से फैलती है। ये भी बताया जा रहा है कि ये वायरस फ्रिज में रखे जंगली सुअर के मांस में हजारों साल जिंदा रह सकता है। इस बीमारी से बचने का तरीका है संक्रमित सुअरों को बाकी प्रजाति से दूर रखना। इस बीमारी को जल्द से जल्द खत्म करने की और सुअरों में संक्रमण फैलने से रोकने के तमाम प्रयास किए जा रहे हैं ताकि ये इंसानों तक न पहुंच सके।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.